भारत के विकास में कृषि और किसान का बहुत बड़ा योगदान रहा है। अभी भी जीडीपी में कृषि सबसे बड़ा योगदान दे रहा है। रोजगार सृजन में भी कृषि का क्षेत्र सबसे आगे माना जाता है और प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष हमारी जनसंख्या की जो निर्भरता है वो कृषि पर सबसे ज़्यादा है। जब chunav का मौसम आता है तो किसान और कृषि केंद्र बिंदु में आ जाते हैं, ज़्यादा ध्यान आकर्षित करते हैं। किसान चर्चा में आता है तो खेती भी चर्चा में आती है, खेती चर्चा में आती है तो राजनीतिक दल उसको ज़्यादा महत्व देते हैं और अपने घोषणा पत्रों में उसकी ज़्यादा चर्चा करते हैं। अब मुद्दे पर आते हैं। भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस ने अपने अपने घोषणा पत्र जारी कर दिए हैं। भाजपा ने भी कृषि में 2022 तक किसान की आय दुगनी करने का संकल्प दोहराया अपने संकल्प पत्र के नाम से, और कांग्रेस ने जो कृषि के क्षेत्र में कमजोरियां रही हैं उनको रेखांकित किया है अपने संकल्प पत्र में, और उन्होंने कहा कि ये हम निभाएंगे जो वादे हम कर रहे हैं। ये कितना निभता है, कितना कृषि का विकास होता है, आज इस कार्यक्रम में हम इसी बात पर चर्चा करेंगे। और विशेषज्ञ के बतौर आज हमारे बीच में आए हुए हैं पूर्व आईएएस अधिकारी खेमराज जी। आप ग्रामीण पृष्ठभूमि से हैं, कृषि और खेती में बहुत रुचि रखते हैं, ग्रामीण विकास में बहुत रुचि रखते हैं, पहले निदेशक कृषि रहे हैं और आपने अपना अंतिम असाइनमेंट जो लिया उसके अंदर आप एसीएस पशुपालन, फिशरीज, गोपालन या जिसको डेयरी कहें उसमें रहे हैं। तो खेमराज जी, आपका इस कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है।
जी जी जी।
किसान आपको सुनकर ये महसूस करेंगे कि कोई कृषि पुत्र या गांव का रहने वाला व्यक्ति कृषि विषयों पर चर्चा कर रहा है।
जी।
खेमराज जी, अभी जो माहौल गर्म चल रहा है उसमें कर्ज और कर्ज माफ़ी को लेकर बड़ी चर्चाएं हो रही हैं।
जी।
congress पार्टी ने कहा कि जो तीन राज्य हैं जो हमारे, जिनमें हम अभी जीते हैं, जिसमें राजस्थान प्रमुख है, मध्य प्रदेश है, छत्तीसगढ़ है, हमने वहाँ बहुत बड़ी कर्ज माफ़ी कर दी। क्या प्रतिक्रिया आपकी इसको लेकर?
जी। कर्ज माफ़ी एक सीमा तक किसान को सहायता उपलब्ध कराता है। ये सभी जानते हैं कि भारत में जो कृषि की जो भूमि है वो अब छोटी होती जा रही है और जनसंख्या की निर्भरता रोज़गार के हिसाब से हम देखते हैं तो इस पर ज़्यादा है और जीडीपी के हिसाब से देखते हैं तो जीडीपी में कंट्रीब्यूशन खेती का कम है, लेकिन रोज़गार के हिसाब से ज़्यादा है।
जी। हम्म। जी।
तो खेती पर निर्भरता लोगों की ज़्यादा है और भारत के किसी न किसी हिस्से में मानसून की पूरी वर्षा नहीं होने से, बरसात कम होने से वहाँ पर जो है एग्रीकल्चर स्ट्रेस उत्पन्न होता रहता है।
हम्म।
तो किसान पर जो है फसल की उचित मूल्य नहीं मिलता है, फसल की उत्पादकता कम होती है या फसलें फेल हो जाती है, तो उसके कारण से उस पर जो है कोई लोन लेता है तो उस पर जो है दबाव बढ़ जाता है पेमेंट का, भुगतान का।
हम्म। जी।
तो उसके हिसाब से यदि देखते हैं तो ऋण माफ़ी उस सीमा तक किसान को लाभदायक दिखती है, लाभदायक रहती है।
हम्म।
उसके आगे भी कुछ करने की आवश्यकता है। ये एक सीमा तक तो किसान की जो ऋण की माफ़ी की जो कार्यक्रम है वो अच्छा है, लेकिन उसके आगे भी किसान जो भी उपज करता है उसको उसका उचित मूल्य समय पर मिले, वो ज़्यादा महत्वपूर्ण है।
जी। वो ज़्यादा ज़रूरी है। जी, लेकिन कर्ज माफ़ी अगर हम इसको एक परप्यूचुअल लगातार एक पद्धति बना लें कि हर वर्ष, हर बार, हर chunav में कर्ज माफ़ी का एक मुद्दा रहेगा और हम कर्ज माफ़ी की घोषणा करेंगे, तो हम किसान को कर्ज माफ़ी पे ज़्यादा निर्भर नहीं बना रहे हैं, ऐसा महसूस करते हैं?
जी। हाँ, तो उसमें जैसा कि मैंने बताया कि कर्ज माफ़ी करके एक सीमा तक उसका किसान का हमने जो है एक कर्ज से मुक्ति दिलाने का काम कोई भी सरकार कर सकती है, लेकिन लगातार ये करना बहुत संभव नहीं होता है।
हम्म। जी।
तो किसान की जो है उत्पादकता बढ़ाना, खेती की उत्पादकता बढ़ाना, उसकी आय को बढ़ाना, कृषि की लागत को कम करना, और जैसे कि न्यूनतम समर्थन मूल्य पर जब खेती उपज सरकार खरीदती है तो भारत इतना बड़ा देश है कि कई केंद्र जो है समय पर चालू नहीं हो पाते हैं, तो वो समय पर चालू हो तो किसान की उपज की खरीद की गारंटी होनी चाहिए।
हम्म। जी।
जैसे समर्थन मूल्य की गारंटी है वैसे ही क्रय करने की गारंटी होनी चाहिए। तो किसान को, चाहे वो छोटा किसान हो चाहे दूर दराज का किसान हो, उसकी फसल का उचित दाम मिलना चाहिए। कि खेती में सबसे बड़ी जो विकट परिस्थिति है उत्पन्न होती है कि खेती सीजनल होती है, सीजन के अनुसार चलती है।
मतलब जी।
जैसे ही उपज आती है तो एक साथ आती है और फिर बाद में जो वापस जो है अगले साल वापस जो उपज होती है तो उसके बीच में काफ़ी गैप होता है।
हम्म। जी।
जैसे उपज आती है तो उसका मूल्य कम हो जाता है। फिर बाद में जो है जब किसानों के हाथ से फसल निकल जाती है तो फिर वापस जो है दरें बढ़ जाती है और उसका लाभ जो है किसान भाई को नहीं मिलता है।
जी। नहीं मिलता। खेमराज साहब, एक बात हुई कि हम किसान को ऋण माफ़ी करें और दूसरा इसका तरीका होता है कि हम किसान की किसी तरह से आर्थिक मदद कर दें, और इसी विचारधारा पे आधारित है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना।
जी। जी।
भारतीय जनता पार्टी के घोषणा पत्र की हम बात कर रहे हैं।
जी।
तो इस बार जो घोषणा पत्र आया उसमें भारतीय जनता पार्टी ने यह कहा कि पहले जो इन्होंने अपने बजट में घोषणा करी थी कि दो हेक्टेयर तक के जो किसान हैं उनको जो किसान सम्मान निधि है उसके माध्यम से पैसा मिलेगा। घोषणा पत्र में ये कहा गया अब सभी किसानों पर ये लागू होगा। क्या प्रतिक्रिया आपकी?
जी। तो इसमें जो है पहले छोटे किसानों के लिए था, अब इसको जो पूरा खोल दिया गया है तो इसमें जो इंक्लूजन और एक्सक्लूजन की जो समस्या होती है वो सब ख़त्म हो जाती है और सभी किसानों को इसको फ़ायदा मिलेगा।
हम्म। जी, प्रक्रियात्मक उलझने कम हो जाएंगी।
हाँ, प्रक्रियात्मक उलझने हैं वो इसमें कम हो जाएगी और इसमें यह नहीं है कि किस किसान को रखना है और किसको छोड़ना है, वो जो समस्या इसमें ख़त्म हो जाती है और सभी किसानों को इसमें उसका लाभ मिलेगा।
हम्म। जी। हम्म।
लेकिन जैसा कि मैंने बताया कि इससे भी बढ़कर मैंने बताया कि सबसे बड़ा जो फैक्टर है अभी खेती में वो है सबसे पानी का, कि पानी की प्रति व्यक्ति उपलब्धता भारत में कम होती जा रही है और भू जल स्तर है वो भी घटता जा रहा है।
जी। हाँ हाँ। जी।
तो हर बूंद का कैसे कुशलतम उपयोग किया जाए जिससे कि किसान को जो है ज़्यादा से ज़्यादा सिंचाई की सुविधा मिले।
हम्म।
आप देखते होंगे कि बांध है या कोई भी नहरें बनी हुई है तो वो नहरों की मरम्मत जो है समय पर नहीं होती है, तो उससे क्या पानी का सीपेज होता रहता है, उसका बर्बादी होती रहती है।
जी। जी जी। एफिशिएंसी, वाटर एफिशिएंसी कम हो जाती है।
हाँ, तो वो किसान को नहीं मिलता है पानी, तो उसके कारण से उसकी फसल को जो है वो पानी नहीं मिलता, तो उसकी फसल की उत्पादकता कम हो जाती है।
हम्म। तो ये जो भाजपा ने अपना जो घोषणा पत्र भी जारी किया उसमें कहा कि जो सिंचाई का जो है इसका विस्तार करेंगे, एक सिंचाई मिशन बनाएंगे और पहले प्रधानमंत्री सिंचाई योजना पहले से चल रही है, आपकी जानकारी में है ही।
जी। जी।
तो उन्होंने ये कहा कि अब की बार हम एक करोड़ हेक्टेयर में माइक्रो इरिगेशन का, तो इसका कोई प्रभाव होने वाला है?
जी, सिंचाई के लिए जितना कोशिश की जाए, जितना इन्वेस्टमेंट किया जाए खेती में, उतना ही कम है। कि हम हमारे पास बीज है, पेस्टिसाइड है, मशीनरी है, उससी उसकी उत्पादकता पर प्रभाव इतना नहीं पड़ता है जितना कि सिंचाई का पड़ता है।
जी।
और मानसून यदि असफल कम हो जाता है या बरसात कम होती है तो उसके कारण से पानी नहीं होने से हमारी जो है खेती नहीं हो सकती है।
हम्म।
तो पानी के ऊपर तो जो पानी है हमारे पास उसको कैसे ज़्यादा से ज़्यादा हार्वेस्ट किया जाए, उस पर ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करने की आवश्यकता है।
जी। हम्म।
इन्वेस्टमेंट करने के बाद जो भी पानी हमने हार्वेस्ट कर लिया है, ये बहुत बड़ा काम है, हाँ, एक इकट्ठा कर लिया है, उसका हर बूंद का उपयोग होना चाहिए, एक एक बूंद का उपयोग होना चाहिए जिससे अपनी ज़्यादा से ज़्यादा खेती होगी और खेती ज़्यादा होगी तो इसमें रोज़गार की सृजन बहुत होगा।
जी, जो एकत्रित कर लिया, इकट्ठा कर लिया। हम्म। जी। हम्म।
खेती में बताता हूँ आप उद्योग के बनिस्पत खेती एक ऐसा उद्योग है जिसमें कि गरीबी पर प्रभाव सबसे ज़्यादा पड़ता है।
जी।
गरीबी एकदम खेती मिटाती है।
जी।
यदि खेती अच्छी चलती है तो इसमें कृषि के जो लेबरर हैं, एग्रीकल्चर लेबर है, उनको भी रोज़गार मिलता है और साथ साथ में स्मॉल farmer, मार्जिनल farmer, उनको भी, उनकी भी आय बढ़ती है।
हाँ। जी।
और जो इंक्लूजन की बात करते हैं वो भी इंक्लूजन इसमें बहुत तीव्र गति से बढ़ता है और गरीबी एकदम कम होती है। एग्रीकल्चर और ये है कि एग्रीकल्चर और पशुपालन भारत में दोनों साथ साथ चलते हैं। तो क्या है कि कृषि का जो वेस्ट होता है वो पशुओं को खिलाने के काम में आ जाता है और पशुपालन जिसके माध्यम से जो है दूध है, इस तरह से आपका मीट पर्पज़ के लिए आप यदि जानवर पालते हैं तो मीट का उत्पादन होता है।
हाँ हाँ।
तो कहने का मतलब ये कृषि और पशुपालन पर ज़्यादा जोर दे करके किसानों की आय को बढ़ाया जा सकता है।
दोनों सेक्टर्स का विकास किया जाए।
हाँ, इनका दोनों को जोड़, किसान वही है, वही किसान है जो छोटे छोटे किसान होते हैं जो आप पशुपालन भी करता है, कोई बकरी पालन करता है, कोई गाय पालन करता है, कोई भैंस रखता है, कोई मुर्गी पालन करता है, ठीक है ना।
हम्म। हम्म।
तो ये दोनों जुड़े हुए हैं।
जी।
तो उनको जोड़ करके कैसे इनके कार्यक्रम को कैसे धरती पर, क्योंकि कृषि अभी भी जो है राज्य का विषय है, भारत सरकार जो है पैसा देती है विभिन्न स्कीमों में, लेकिन इसको जो लागू करने की जो प्रक्रिया है पूरी राज्य सरकारों पर निर्भर करती है।
जी। जी।
तो आपको जो इन स्कीमों को लागू करने में जो राज्य सरकार आगे बढ़ती है और अच्छी तरह से किसानों का हित देखती है तो वहाँ पर कार्यक्रम की सफलता ज़्यादा दिखती है।
हम्म।
तो इसके लिए कृषि और पशुपालन डेयरी, फिशरीज़, इसमें इतना स्कोप है कि आप इसकी कोई कल्पना नहीं कर सकते हो।
जी।
लेकिन इस पर जितना धरती के लेवल पर, ग्राउंड लेवल पर जितना काम होना चाहिए, उतना काम करने की और आवश्यकता है।
जी। गंभीर होकर काम करने के
गंभीर होकर काम करना है, क्योंकि किसान बहुत है, संख्या बहुत है, संख्या बहुत है और पूरा भारत में कृषि और पशुपालक, कृषक सब बिखरे हुए हैं, सब तरफ हैं और रूरल एरियाज़ में रहते हैं, तो उनको हर प्रकार की नवीनतम तकनीकी उपलब्ध कराना ये बड़ा चुनौती भरा काम है।
संख्या काफ़ी। जी। जी।
और अब तकनीकी विकसित हो गई है। आजकल जो है गांव-गांव में हर व्यक्ति के पास जो है आजकल मोबाइल टेक्नोलॉजी आ गई है और सरकारें भी काफ़ी सुविधा दे रही है।
हाँ।
तो कृषि वैज्ञानिक हो गए, पशुपालक हो गए, एग्रीकल्चर और पशुपालन की यूनिवर्सिटीज़ हो गई, ये सब और सरकारें हो गई, ये सब मिलकर के यदि कंसंट्रेट वे में यदि काम करें तो किसान का निश्चित रूप से फ़ायदा मिलेगा उनको और आगे बढ़ेंगे।
जी।
लेकिन उसमें हाँ बिल्कुल सख्त ज़रूरत है इसमें।
सिनर्जी इन क्षेत्रों में होने की ज़रूरत। खेम खेमराज साहब, एक भाजपा का घोषणा पत्र अगर आप देखें तो उसमें एक बात और कही है जिसे इन्होंने कहा है छोटे सीमांत किसानों के लिए पेंशन की योजना, सोशल सिक्योरिटी का कंसेप्ट हमारे यहाँ कुछ नया है, तो इससे किसानों को कुछ लाभ मिलेगा, आगे बढ़ने का कुछ मादा बनेगा?
जी। जी। जी बिल्कुल। सोशल सिक्योरिटी तो क्या होता है कि किसी भी कोई भी सरकार सोशल सिक्योरिटी पर अपना काम करती है। सोशल सिक्योरिटी उनके लिए महत्वपूर्ण है जिनकी की आय कम है या आय की गारंटी नहीं है।
हम्म। जी।
तो किसान लोग होते हैं तो क्या होता है कि फसल की कोई गारंटी नहीं होती है कि फसल पूरी पकेगी या नहीं पकेगी।
जो आपने अभी कहा भी कि छोटा होता जा रहा हमारा जो क्षेत्रफल।
हाँ, छोटा होता जा रहा है और वायबिलिटी किसान की छोटी जोत पर बैठती नहीं है और खर्चे बढ़ते जा रहे हैं।
हम्म।
आज आप कृषि का, आप शिक्षा का क्षेत्र देखिए, स्वास्थ्य का क्षेत्र देखिए, शिक्षा के क्षेत्र में शिक्षा महंगी होती जा रही है।
बहुत महंगी होगी
अच्छी शिक्षा बच्चों को दिलाना बड़ा मुश्किल काम होता जा रहा है। तो उसके कारण से सोशल सिक्योरिटी किसी भी प्रकार की दी जाए, ये छोटे किसानों के लिए, एग्रीकल्चर लेबर के लिए, सब के लिए लाभदायक रहती है हमेशा। और आप यदि देखते हैं कि पश्चिमी देशों में सोशल सिक्योरिटी परि, उनके परिवारों के लिए, लोगों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है और ये बहुत स्ट्रांग रूप में काम करती है।
जी।
तो भारत में भी सोशल सिक्योरिटी गरीब व्यक्तियों के लिए बहुत आगे बढ़ाना चाहिए इसमें।
यानी कि भाजपा का ये जो बिंदु है ये लगता है कि महत्वपूर्ण और इसका प्रभाव।
हाँ, महत्वपूर्ण है, गरीब लोगों के लिए सोशल सिक्योरिटी बहुत आवश्यक है।
कांग्रेस ने इस मामले में एक कदम आगे बढ़ के कहा कि हम किसान के लिए अलग बजट बनाएंगे और अलग बजट की घोषणा करेंगे, ये कितना व्यावहारिक है?
जी। जब भी कोई अलग बजट बनता है तो उस पर यह होता है कि उस पर थोड़ा एम्फेसिस बढ़ जाता है।
हम्म।
और जैसे हम कृषि पशुपालन देखते हैं तो अभी भी जैसे कुछ राज्य सरकारों में पशुपालन पर इतना ध्यान नहीं दिया जाता है जितना कृषि पर दिया जाता है।
जी।
उदाहरण के लिए कृषि के लिए एक्सटेंशन सर्विसेज हैं, लेकिन पशुपालन के लिए कोई एक्सटेंशन सर्विसेज नहीं है कई सरकारों में।
हम्म। जी, आप बिल्कुल सही कहना।
लेकिन पशुपालन भी उतना ही महत्वपूर्ण है।
हम्म, हम्म।
यदि जीडीपी के कंट्रीब्यूशन के हिसाब से देखा जाए तो कोई तीन या चार परसेंट कम कंट्रीब्यूशन पशुपालन का है एग्रीकल्चर के हिसाब से देखा जाए तो।
हम्म।
लेकिन एनिमल हस्बेंड्री में कोई विस्तार सेवाएं देखने के लिए कोई सिस्टम नहीं है। तो कहने का मतलब ये है कि अलग से कोई यदि ये बात की जाती है, अलग से कोई बजट बनाया जाता है तो उससे उस पर इम्फेसिस बढ़ जाता है और उस पर बजट का जो अलोकेशन है वो भी उसमें बढ़ जाता है और उसको सिस्टम बनाते हैं। लेकिन मैंने पहले बताया कि भारत में विविधता बहुत है, एग्रीकल्चर कंडीशंस के हिसाब से, लोगों के हिसाब से और एग्रीकल्चर एग्रोक्लाइमेटिक कंडीशंस के हिसाब से, तो उन हिसाब को देखते हुए इन सब चीज़ों को धरातल पर लाना ये बड़ा चुनौती भरा काम है।
जी।
और इसके लिए मैंने बताया कि ये कृषि राज्य सरकारों का विषय है, इम्प्लीमेंट राज्य सरकारें करती है। तो राज्य सरकारें इसमें कितना आगे बढ़ती है ये उस पर निर्भर करता है कि धरती पर जो भी स्कीम बनती है, कोई भी स्कीम आप लागू करते हैं तो धरती पर कितनी उतरती है और किसान को उतना कितना फ़ायदा मिलता है, ये उस उन राज्य सरकारों पर निर्भर है।
जी।
तो राज्य सरकारों को इसमें और आगे बढ़ने के काम करने की ज़रूरत है।
जी जी। जहाँ हम अगर दोनों घोषणा पत्रों को देखें तो भाजपा और कांग्रेस के दोनों के घोषणा पत्र कृषि बीमा योजना की बात करते हैं।
जी।
भाजपा ये कहती है कृषि बीमा योजना को हम स्वैच्छिक बनाएंगे, अब आवश्यक नहीं होगी, मैंडेटरी नहीं होगी, अगर आप ऋण लेना चाहें तो आप बीमा कराएं या नहीं कराएं, ये किसान की पसंद होगी। कांग्रेस पार्टी का घोषणा पत्र में ये कहना है कि जो ये अभी वर्तमान में व्यवस्था है ये उपयुक्त नहीं है और इसमें आमूलचूल परिवर्तन करके और इसके स्थान पे कोई नई व्यवस्था लाएंगे।
जी।
क्या उचित लगता है?
अब उचित व्यवस्था, नई व्यवस्था क्या होगी, वो जब तक आपके सामने नहीं होता पुरानी से उसको कंपैरिजन करना बड़ा मुश्किल पड़ता है, ठीक है ना।
जी। सत्य कहा आपने जी। हाँ।
तो अभी वो करेंगे क्या करेंगे, लेकिन जो भी है इसमें सुधार की आवश्यकता है कि जो भी रिपोर्ट्स आ रही हैं उसमें ये झलकता है कि अभी किसानों को बीमा के हिसाब से जितनी राशि मिलनी चाहिए थी उतनी राशि मिल नहीं पाई है और कई प्रकार के प्रोसीजर्स में ये उलझ जाती है कई बार।
जी। हाँ। जी। जी जी। हम्म हम्म हम्म।
तो उसके हिसाब से इसमें कुछ रिफॉर्म करने की तो आवश्यकता है ही है। ये बात किसान लोग भी कह रहे हैं और जितने भी संगठन हैं वो भी ये बात हर फोरम पर ही उठाते रहे और इसमें सुधार करने की आवश्यकता है तो सुधार कर, हाँ, प्रक्रिया होनी चाहिए, होनी चाहिए।
जी। हाँ हाँ। जी। खैर सुधार तो एक निरंतर प्रक्रिया और वो हमेशा हमेशा होनी चाहिए। खेमराज जी, कांग्रेस घोषणा पत्र में एक बात और विशेष तौर से उभर कर आई है, उनका ये कहना है कि हम कृषि विकास और योजना जो है उसके लिए एक अलग से आयोग बनाएंगे, जो वर्तमान में कृषि मूल्य और लागत आयोग है उसको समाप्त करके। और दूसरे एक आयोग की बात कांग्रेस का घोषणा पत्र और करता है, वो ये कहते हैं कि जो कृषि श्रमिक हैं और लघु सीमांत सीमांत किसान हैं, मार्जिनल फार्मर्स, उनके लिए भी हम एक अलग से आयोग को बनाएंगे जिससे उस पर विशेष रूप से केंद्रित करते हुए नीतियों का निर्माण किया जा सके।
जी।
तो ये जो मल्टीप्लिसिटी ऑफ ऑर्गेनाइजेशन यानी कई सारे आयोगों का जो निर्माण होगा, तो उसका कोई फ़ायदा किसानों को मिलने की संभावना?
उसमें इनका आशय जैसे लगता है कि जैसे कृषि श्रमिक है तो बहुत से कृषि श्रमिक होते हैं जो कि पशुपालन करते हैं, उनके पास खेती नहीं होती है लेकिन पशु होते हैं, तो पशुपालन के माध्यम से वो अपनी आय कमाते हैं।
हाँ। जी। हम्म। हम्म।
और यदि देखा जाए तो स्मॉल farmer और मार्जिनल farmer होते हैं, उनके पास पशु ज़्यादा होते हैं, तो डेयरी का काम भी वो अच्छी तरह से कर सकते हैं। तो उससे जोड़ते हुए यदि देखा जाए, जो कि इसमें लिखा गया है, तो उसके हिसाब से उस पर एम्फेसिस बढ़ाने के लिए ये बात कही गई है।
हम्म। एक बात और, अगर हम भाजपा के घोषणा पत्र को देखें तो उसमें उनका ये कहना कि जो जैविक खेती है हम उसको बढ़ावा देंगे और उसके लिए एक योजना वर्तमान में भी चल रही है।
जी। जी।
कांग्रेस कहती है कि हम जैविक खेती को बढ़ावा भी देंगे और ये भी सुनिश्चित करेंगे कि उसमें जो जैविक खेती में लागत बढ़ती है तो वो किसान को उसका मूल्य, उचित मूल्य मिल सके। तो जैविक खेती की राजस्थान या अपने देश के परिप्रेक्ष्य में बात करें, कितनी आवश्यकता है और ये कितना प्रभावी है जो ये घोषणा की गई है?
जी, जैविक खेती पर पहले से भी परंपरागत कृषि योजना के माध्यम से पूरी भारत सरकार ने स्कीम चला रखी है और इस पर बल बढ़ रहा है।
हम्म।
और आप जानते हैं कि कुछ क्षेत्रों में पेस्टिसाइड्स का ज़्यादा उपयोग होने से उसके जो है मिट्टी पर जो है कुप्रभाव भी परिलक्षित होते हैं और मनुष्य के स्वास्थ्य पर भी उसके प्रभाव जो है परिलक्षित होने लगते हैं।
हाँ, पर्यावरण और मिट्टी पे। हम्म।
तो उसको देखते हुए जैविक खेती को बढ़ावा दिया जा रहा है।
हम्म।
और कुछ क्षेत्र भारत में अभी भी ऐसे हैं जहाँ पर कि पेस्टिसाइड्स का उपयोग बहुत कम होता है।
जी।
जैसे राजस्थान के हम हिसाब से देखते हैं तो जैसे पश्चिमी राजस्थान है, इस तरह से अपने ट्राइबल एरियाज़ हैं राजस्थान के, इस तरह से भारत के भी ट्राइबल एरियाज़ हैं जहाँ पर पेस्टिसाइड्स का उपयोग बहुत कम होता है अभी भी अपेक्षा रिलेटिवली सापेक्ष रूप से।
हम्म। हम्म हम्म। हाँ, अपेक्षाकृत काफ़ी जी।
तो उसके कारण से उनकी खेती एक तरह से जैविक खेती के रूप में ही है। लेकिन जैविक खेती करने के बाद उसकी जो उपज है उसका सही मूल्य नहीं मिलता बाज़ार में, उसकी पहचान बनाना बहुत ज़रूरी है।
हम्म। जी। हम्म।
तो उसका मूल्य सही मिले, अब टेक्नोलॉजी आ गई है तो इसमें किस प्रकार से सिस्टम बनाया जाए जिससे कि उसको उपज का सही मिले, दर सही, उसको जो रेट है कृषि उपज की वो सही मिलनी चाहिए।
जी। हम्म हम्म।
उसमें बहुत बड़ी दिक्कतें बहुत है।
जी।
जैसे अपने एपीएमसी जो कृषि उपज मंडी अधिनियम है उसमें भी कई प्रकार की आ, मतलब व्यवधान आते हैं, जिससे सरकारें कई सालों से बात करती आ रही हैं कि इसमें कई राज्य सरकारों ने बदलाव भी किए हैं, अमेंडमेंट भी किए हैं उसमें अधिनियम में, लेकिन इसमें और बदलाव करने की आवश्यकता है जिससे कि किसान को अपनी उपज का सही दर मिले, सही दर पर उसका उपज बिक जाए बाज़ार में और उपभोक्ता को भी जो है सही दर पर अपना माल मिल जाए।
हम्म। हम्म। जी। हाँ हाँ। हम्म।
जो बीच में जो लॉजिस्टिक के रूप में और जो वैल्यू लॉस होता है, वो जो फसल ख़राब हो जाती है या फ्रूट्स और वेजिटेबल्स में सबसे बड़ी समस्या होती है कि उसमें जो है बीच में जो ख़राब हो जाते हैं, चल हाँ कम होता है, तो उन लॉसेस को कैसे कम किया जाए, उन लॉसेस को कम करके किसान को भी ज़्यादा दर मिले दी जा सकती है और जो है उपभोक्ता को है वो भी जो है सस्ती दर पर जो है अपनी अपनी वस्तुएँ जो है आसानी से कृषि उपज की जो वस्तुएँ हैं वो मिल सकती है इसमें।
टिकाऊपन कम होता है उनका। जी। जी।
तो इसमें हाँ।
आपने दो बातें अच्छी कही कि एक तो कांग्रेस ने अपने घोषणा पत्र में इस बात का उल्लेख भी किया है कि हम जो है जो कृषि उपज मंडी समिति के जो प्रावधान हैं उनमें संशोधन करेंगे जो उसका एक्ट है। और एक बात आपने और छेड़ी, वो भी बहुत महत्वपूर्ण है, जिसको दोनों पार्टियों ने, कांग्रेस ने भी और bjp ने अपने चर्चा के मुख्य में लिया है, वो है storage capacities, warehousing capacity, cold storages.
जी। ji.
तो आपने एक चर्चा की थी अभी कि जो ऐसे सामग्री है जो कम समय पर रह पाती है तो वो कोल्ड स्टोरेज में वेजिटेबल्स और फ्रूट्स जो हैं वो जा सकते हैं।
जी।
तो इससे किसानों को कुछ लाभ मिलने की संभावना है?
हाँ, बिल्कुल लाभ मिलेगा, क्योंकि कोई भी चीज़ पैदा होती है और कुछ समय तक स्टोर रखी जा सकती है तो उसकी जो है शेल्फ लाइफ बढ़ जाती है।
हम्म।
शेल्फ लाइफ बढ़ जाती है तो उसको तत्काल बेचने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तत्काल बेचेगा तो उतनी सप्लाई बाज़ार में बढ़ेगी तो उसकी दर कम मिलेगी।
और कोल्ड स्टोरेज में या दूसरे स्टोर हाउसेज में, वेयर हाउसेज में यदि कोई उपज रख देता है और बैंक के माध्यम से उस पर लोन भी मिल जाता है तो उसके माध्यम से क्या तत्काल उसको बेचने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी।
हम्म।
तो बाद में जब ऑफ सीज़न आएगा उसमें बेचेगा तो उसको दर उस समय ज़्यादा मिलेगी, तो किसानों को उसको हित में है काम होगा।
जी। जी।
और उपभोक्ता को भी जो है पूरे साल भर जो वो चीज़ मिलती रहती है तो उसको भी फ़ायदा मिलता है, तो दोनों तरफ फ़ायदा है। और जो वस्तु होती है वो ख़राब नहीं होती है, वो उपभोक्ता को मिलती होती है, कीमत भी ज़्यादा मिलती है।
और जब ऑफ सीजन होता है कीमत भी उसकी ज़्यादा है। भाजपा ने जो अपना संकल्प पत्र जारी किया, घोषणा पत्र का जो अपना नाम दिया, उसमें जो मुख्य बिंदु उन्होंने रखा है, जो प्रधानमंत्री जी ने आरंभ में घोषणा की थी कि 2022 तक आय दुगनी किसान की की जाए, उसी को कांग्रेस ने कुछ दूसरे शब्दों में कहा है कि आ, हम लोग जो है डेयरी और पोल्ट्री पे एक कोई राष्ट्रीय परियोजना बनाएंगे और उससे किसान की जो डेयरी और पोल्ट्री, इन दोनों की जो उत्पादकता को हम दुगनी करेंगे।
जी। जी। जी।
आप तो एक लंबे अरसे तक डेयरी और पोल्ट्री के अतिरिक्त मुख्य सचिव रहे हैं, इस पर आपकी क्या राय है?
हाँ, जैसा कि मैंने बताया कि डेयरी, फिशरीज़, ये ऐसे क्षेत्र हैं जो कि कृषि के साथ सीधे जुड़े हुए हैं। पशुपालन तो सीधा जुड़ा हुआ है, और कृषि और ये पशुपालन, इन दोनों पर यदि अच्छी तरह से काम किया जाए तो किसानों की आय को बढ़ाया जा सकता है।
जी।
क्योंकि पशुपालन क्या होता है कि जैसे कोई गाय है तो दूध देती है तो लगभग दस महीना ग्यारह महीना दूध देती है, तो बरसात कम भी हो जाए तो भी वो थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत दूध देती रहती है, उससे आय मिलती रहती है।
हम्म। हम्म। तो उससे आय की उसकी हम्म।
फिर अब जैसे जैसे शहरीकरण बढ़ रहा है, लोगों की आय बढ़ रही है, तो दूध और उसके बनने वाले उत्पादों की मांग बढ़ती जा रही है।
हम्म।
तो मांग बढ़ती जा रही है तो उसके कारण से उसकी जो उपज का जो है दूध का, उससे बनने वाले उत्पाद है, उनका सही मूल्य भी मिल सकता है। लेकिन अभी भी कई ऐसे पशुपालक हैं जिनकी कि दूध तो पैदा कर रहा है लेकिन उसको खरीदने वाला नहीं है कोई, तो वहाँ पर सही दर नहीं मिलती उसको, तो इसके मार्केटिंग को और बढ़ाई जा सकती है।
जी।
जैसे राजस्थान का उदाहरण लेते हैं, हाँ, खेती में भी और हाँ।
ये ये प्रकरण तो दोनों ही मामलों में, खेती में भी माल होता है और बिकता नहीं है, और पशुपालन और डेयरी में, ये दोनों समस्याएं इसमें है।
पशु में भी है, हाँ, लेकिन पशुपालन में क्या है कि पशुपालन में कम समय में किसानों की इनकम बढ़ी जा सकती है।
जी। हाँ।
जैसे गाय है तो आप कृत्रिम गर्भाधान करके उसको जो है ज्ञापन कर सकते हो, जैसे ही गाय ज्ञापन हो जाती है उसकी वैल्यू अपने आप बढ़ जाती है, और जब दूध देने लग जाती है तो उसकी वैल्यू और भी बढ़ जाती है, ठीक है ना, आय का साधन हो जाता है।
जी। हाँ हाँ, वो तो निरंतर आय का एक साधन
लेकिन यदि मानसून फेल हो गया और खेती मतलब नहीं हो पाई तो उस केस में उसको फिर अगले साल तक इंतज़ार करना पड़ता है।
नहीं हो पाई, हम्म। जी।
पशुपालन में ऐसा नहीं है, पशुपालन में चारा आसानी से थोड़ा बहुत जो है कम भी पड़ता है तो आसानी से दूसरे राज्यों से दूसरे क्षेत्रों से आ सकता है, व्यवसाय करती भी है।
हाँ। सरकारें ऐसी व्यवस्थाएं करती हैं। हम्म।
तो उसके माध्यम से पशुपालन क्या है कि कैश क्रॉप की तरह काम करता है, और पशुपालन के माध्यम से कम समय में किसानों की आय को बढ़ाया जा सकता है।
हम्म। हम्म।
और सबसे महत्वपूर्ण बात होती है कि पशुपालन का ज़्यादा काम जब महिलाएं करती है तो इसमें महिलाओं का सशक्तिकरण होता है, सबसे बड़ी बात होती है।
जी। महिलाओं का
तो कहने का मतलब ये है कि इसमें कृषि और पशुपालन में सरकारों को बहुत ज़्यादा ध्यान देने की आवश्यकता है और किसानों को किसानों को और पशुपालन के ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान देने की आवश्यकता है।
हम्म। जी।
इससे इनकम इनकी निश्चित रूप से बढ़ेगी और विषमता जो आय की विषमता आप आप देख रहे हैं बढ़ती जा रही है भारत में भी, तो उस विषमता को कम करने में सहायता मिलेगी और महिलाओं का सशक्तिकरण होगा और इकोनॉमिक इंक्लूजन और बढ़ेगा इसके माध्यम से।
इसके अलावा हम बात करें अगर भाजपा के घोषणा पत्र को हम देखें, संकल्प पत्र को, तो उन्होंने एक बात कही है कि किसानों को संगठित करके उनको एक साथ एक विषय पे या एक क्रॉप पे केंद्रित किया जाए।
जी।
उन्होंने उसको फार्मर्स प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन का नाम है, किसान संगठन जिसको हम कह सकते हैं।
जी।
दस हज़ार किसान संगठन बनाने का संकल्प अपने घोषणा पत्र में उन्होंने दोहराया है।
जी।
तो क्या संगठित करके किसानों को कुछ ज़्यादा लाभ कमाया जा सकता है?
अभी जैसे किसान अलग अलग जगह पे हैं, यदि संगठित होकर के अपनी उपज को इकट्ठा करके यदि बेचते हैं क्रॉप, हाँ नहीं, उनको एक क्रॉप पर केंद्रित करने का नहीं है, उनका मकसद ये है कि फार्मर्स प्रोड्यूसर्स ऑर्गेनाइजेशन बनाया जाए।
और एक ही के क्रॉप पे केंद्रित कर, एक विशेष फसल। जी।
तो जो भी वो चीज़ ज़्यादा पैदा होगी वहाँ पे तो अपने आप उसको जो है वह मार्केटिंग करेंगे उसकी और बाज़ार में जाएगी।
हाँ। जी। हाँ।
तो जैसे ही ज़्यादा क्वांटिटी होगी तो उनकी बार्गेनिंग पावर बढ़ जाती है। तो हाँ, उत्पादन ज़्यादा होगा, उत्पादन ज़्यादा होगा, उनके बार्गेनिंग पावर ज़्यादा होगी, क्वांटिटी ज़्यादा होगी, तो बार्गेनिंग पावर ज़्यादा होगी तो उनको रेट ज़्यादा मिलेगी।
हाँ, उत्पादन भी करते हैं उसका। हाँ जी। हम्म।
और साथ साथ में स्टोरेज के ऊपर, ट्रांसपोर्ट के ऊपर वो ज़्यादा इन्वेस्ट कर सकते हैं, लोन भी ले सकते हैं, तो लोन भी ज़्यादा ले सकते हैं, संगठन ज़्यादा लोन ले सकता है।
स्वाभाविक। हम्म। जी। हम्म हम्म। हम्म
तो इस तरह से उनको ज़्यादा फ़ायदा मिलता है।
जी।
और सरकारें भी इसमें कई प्रकार की सहायताएँ और देती है विभिन्न प्रकार से, तो उससे भी उनको सहायता लेने में थोड़ी आसानी रहती है।
हम्म हम्म। जी। हम्म।
अकेला व्यक्ति किसी विभिन्न प्रकार की सहायता लेने में थोड़ा मुश्किल पाता है, लेकिन जब संगठन बन जाता है, बार्गेनिंग पावर उसकी बढ़ जाती है, सिस्टम डेवलप होता है, किसानों में सेल्फ कॉन्फिडेंस डेवलप होता है और इसमें आगे बढ़ते हैं।
जी। तो बार्गेनिंग का उसका
तो ये निश्चित रूप से आगे बढ़ाने की आवश्यकता है और इसमें सरकारें, किसान लोग काम भी कर रहे हैं इसमें, लेकिन जब तक किसानों का मन नहीं मिलता तब तक संगठन बड़ा मुश्किल से बनता है।
जी। जी जी जी। सीसरू खेती होना बड़ा मुश्किल काम होता है साथ मिलके।
सबसे बड़ी, हाँ, बहुत बड़ा मुश्किल काम होता है सब मिल करके अपनी एक मन करके आगे बढ़ना, लेकिन इसमें फ़ायदा ज़रूर मिलता है।
हाँ हाँ। जी। एक कांग्रेस ने अपने घोषणा पत्र में एक भिन्न सी घोषणा कुछ अलग लगती है कि जितने भी रेवेन्यू डिवीजन है उनमें कृषि का और पशुपालन का कॉलेज शिक्षा के लिए व्यवस्था की जाएगी और कृषि में जो अनुसंधान का कार्य होता है, अनुसंधान और विकास का कार्य होता है, उस पर भी ध्यान केंद्रित किया जाएगा।
जी। जी। जी।
तो ये संकल्प कितना लाभकारी हमारे वर्तमान परिप्रेक्ष्य में हमारी कृषि के लिए हो सकता है?
हाँ नहीं, देखो मैंने बताया कि पचास प्रतिशत से ज़्यादा जनसंख्या अभी भी कृषि और पशुपालन के ऊपर निर्भर है।
हम्म। जी।
और जितने भी बड़े बड़े संस्थान हैं, चाहे आप आई आई टीज़ ले लो, आई आई एम्स ले लो, वहाँ कृषि के ऊपर बहुत कम अध्ययन कराया जाता है।
हम्म।
सब इंजीनियर्स बनते हैं प्रीमियर इंस्टीट्यूशंस इंडिया में।
स्व जी। हम्म हम्म।
तो क्यों नहीं किसानों के लिए अच्छे अच्छे कॉलेज क्यों नहीं बनाए जाए?
जी।
बनाना चाहिए बिल्कुल ही।
हम्म हम्म।
जितना कॉलेज बनेंगे, जितना रिसर्च होगी और जितना डिस्पर्सल होगा, डिसेंट्रलाइज वे में रिसर्च होगी, तो किसानों के बच्चे जो गांव में रहते हैं वो आसपास कॉलेज में जाएंगे तो पढ़ सकते हैं, ठीक है, क्यों नहीं पढ़ सकते हैं, बराबर अधिकार है इनका।
जी। हम्म हम्म। बिल्कुल। शिक्षा का क्षेत्र विकसित होगा तो फिर वो तक, तकनीक जो है वो जी।
हाँ, शिक्षा वो जो कि काम में आए, जैसे दूध है, अब दूध के इतने ही तो उत्पाद बनते हैं कि आप कल्पना नहीं कर सकते हो, ठीक है ना, बहुत सारे उत्पाद बनते हैं।
हाँ। हाँ हाँ। बहुत सारे उत्पाद जी।
और मैंने बताया कि शहरीकरण बढ़ रहा है और बढ़ता रहेगा, मांग भी बढ़ती रहेगी, आय बढ़ रही है, शहरीकरण बढ़ रहा है, जीवन शैली बदल रही है, तो डेयरी, दूध और दूध से बनने वाले उत्पादों की मांग बढ़ती रहेगी हमेशा, ठीक है।
और मांग भी बढ़ती रहेगी। जी।
अब इतने उत्पाद बनाए कौन, इसके लिए एक स्किल्ड पॉपुलेशन चाहिए।
जी।
तो स्किल्ड पॉपुलेशन के लिए आपको अच्छी अच्छे इंस्टीट्यूशंस चाहिए।
हाँ।
तो जब तक इंस्टीट्यूशंस आपको आसानी से कम छोटे छोटे स्थानों पर उपलब्ध नहीं होंगे तब तक किसान का बेटा पढ़ नहीं सकता है, नहीं पढ़ सकता है।
जी।
तो ज़रूरी है कि आप छोटे छोटे स्थानों पर, मैं तो कह रहा हूँ तो हर ज़िले लेवल पे बनाओ ना आप, हर ज़िले लेवल पर अच्छे अच्छे इंस्टीट्यूशन होने चाहिए जो कृषि के बारे में बताए, डेयरी के बारे में बताए, बकरी पालन के बारे में बताए, मछली पालन के बारे में बताए, जो भी उस एग्रो क्लाइमेटिक रीजन के हिसाब से वहाँ खेती पशुपालन हो रहा है उसके ऊपर जो भी अच्छी चीज़ें हैं वो उनको बताई जाए और प्रैक्टिकली किसानों को बताया जाए।
बिल्कुल ठीक है। जी। जी।
ऐसा कोई किसान नहीं है जो कि जिसमें फ़ायदा होता हो और वो उस किसान अपनाए नहीं उस चीज़ को, लालायित रहता है, लालायित रहता है।
जी। किसान तो लालायित रहता है कि किस जी।
लेकिन क्या दूर दराज के होते हैं या रिसर्च इंस्टीट्यूशन जो हैं, भारत कितना बड़ा देश है, बहुत बड़ा देश है, ठीक है ना।
जी। विशाल जनसंख्या वाला एक देश है।
हाँ, और उसका एरिया देखो ना आप कितना है और डाइवर्सिटी कितनी है इसमें। उन सब चीज़ों को देखते हुए यहाँ पर एग्रो क्लाइमेटिक रीजन्स के हिसाब से किसानों को और डेयरी को, एनिमल हस्बेंड्री को इसमें जितना जीडीपी का रेशो जितना ज़्यादा से ज़्यादा पैसा खर्च की जाए उतना ही कम है, उतना ही कम है मेरे हिसाब से तो।
जी। और ध्यान दिए जाने की और पैसा लगाए जाने की ज़रूरत है।
और ध्यान दिए जाने की आवश्यकता है और पैसा लगाया जाना चाहिए और इसमें किसानों की क्षमता और बढ़ाई जानी चाहिए।
जी। जैसे bjp ने अपने घोषणा पत्र में पत्र में कहा कि 25 लाख करोड़ का निवेश हम करेंगे, बड़ा निवेश है, तो इससे जो प्लान साइज है वर्तमान का उसमें भी काफ़ी बढ़ोतरी देखने को मिलेगी।
बहुत जी। जी बढ़ोतरी होगी, किसानों को फ़ायदा होगा, निश्चित रूप से फ़ायदा होगा।
जी जी जी। हमने भाजपा का जो संकल्प पत्र है और कांग्रेस का जो घोषणा पत्र है जिसे वो करें हम निभाएंगे, उसके जितने भी मैक्रो और माइक्रो इश्यूज थे कृषि से संबंधित उन पे चर्चा करी।
जी।
आवश्यकता इस बात की है कि जो नई पीढ़ी है वो कृषि से दूर होती जा रही है। किसी न किसी तरह से ऐसा भी किया जाए कि जो नई पीढ़ी है उसको आकर्षित किया जाए कृषि के क्षेत्र में। कई मुद्दे ऐसे हैं जिन पर बहुत सारी चर्चाएं हो सकती हैं, घोषणा पत्र में कुछ ही बिंदु आ पाते हैं, लेकिन जहां 50% की आबादी कृषि पर निर्भर है तो इस पे विशेष ध्यान दिए जाने की आवश्यकता है। जैसा हमारे विशेषज्ञ महोदय खेमराज जी ने भी कहा, हम इस पर ध्यान केंद्रित करें और देश के विकास में इसका जीडीपी में जो कम होता प्रतिशत है वो तो हो सकता है कम हो, लेकिन उसका जो मिकदार है, उसकी जो मात्रा है वो बढ़ती रहे। आप हमारे कार्यक्रम में आए और बहुत विस्तार से हमें जानकारी दी, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
जी जी धन्यवाद जी।